अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको मैं Overseas Prime Block D के हवाले से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। Overseas Prime Block D में इस वक्त करंट स्टेटस ऑफ development क्या है by the end of 2021, the month is December, और इस वक्त वहाँ पे साइट पर अगर कोई बंदा इंडिविजुअल जिसने इन्वेस्टमेंट कर रखी है Overseas Prime Block D में, तो उसकी इन्वेस्टमेंट पे फॉलोअप लेने के लिए ये आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। जिन मेम्बरान की already Overseas Prime Block D में इन्वेस्टमेंट है, जिन्होंने फोर्टी परसेंट डाउन पेमेंट दे के प्लॉट की लोकेशन चूज़ की थी, या उन मेम्बरान के लिए भी जिन मेम्बरान ने मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में बैलेटिंग में आना है Overseas Prime Block की, तो उन मेम्बरान के लिए भी काफ़ी ज़्यादा उन्हें एक फॉलोअप मिल जाएगा कि वो किस डिसीजन मेकिंग पावर मिल जाएगी किस ब्लॉक में। सात मरला के दो जगह प्लॉट हैं, डी और ई में, तो जिन मेम्बरान की तीसरी जगह पे बी ब्लॉक में भी है, बट मेरा ख्याल है वहाँ चूज़ ना ही करें तो बेहतर है। डी और ई ब्लॉक पे प्रेफरेंस रखें। इन दोनों ब्लॉक्स में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छी एक इनसाइड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी साइट की, डेवलपमेंट की, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जो मुल्क से बाहर बैठे हैं और वो साइट विजिट नहीं कर सकते, तो मेरा ख्याल है उनके लिए काफ़ी अच्छी फॉलोअप वीडियो होगी कि वो डिसीजन मेकिंग पावर कर सकते हैं कि इन केस उनको प्लॉट की लोकेशन चूजिंग का मौका मिलता है तो किस ब्लॉक को प्रेफर करें। Overseas Prime Block D की अगर बात की जाए तो इसकी लोकेशन के लिहाज से इसका प्लस पॉइंट ये है कि इसकी एक साइड पर पब्लिक रोड वाक़ है जो चक्री रोड है। चक्री रोड वाक़ होने की वजह से यहाँ पे ईजी एक्सेस है, यानी कि कोई भी इंडिविजुअल अगर चक्री रोड की साइड से एक्सेस लेना चाहता है Overseas Prime Block D में तो उन्हें बड़ी ईजी एक्सेस होगी। अब सेकेंडली इसका कौन भी है कि चक्री रोड एक पब्लिक रोड है सोसाइटी की तरफ से। यहाँ पे मेन रोड के साथ चक्री रोड को थोड़ा सा जहाँ जहाँ से smart city की फ्रंट है चक्री रोड पे, मेरा ख्याल है सोसाइटी की तरफ से इस चक्री रोड को वाइड किया जाएगा और इस वाइड करने के साथ यहाँ मेन रोड पे कमर्शियल प्लॉट लाए जाएंगे। कमर्शियल प्लॉट दो कनाल, चार कनाल, छः कनाल जो भी साइज़ होगा, बट यहाँ पे मेजर कमर्शियल हब होगा। अब उसको कमर्शियल हब का जो नेगेटिव इंपैक्ट आएगा वो ब्लॉक डी पे आएगा, क्योंकि ब्लॉक डी के जो ई वाली साइड पे प्लॉट होंगे, जो एडजेसेंट टू ब्लॉक ई होंगे, वो तो इस इंपैक्ट से बिल्कुल फ्री होंगे, उन पर कोई इंपैक्ट नहीं होगा। बट जो प्लॉट्स एडजेसेंट होंगे बिल्कुल उन कमर्शियल प्लॉट से, तो उन पर काफ़ी ज़्यादा प्राइवेसी का इंपैक्ट आएगा। तो ये एक नेगेटिव बात है इस ब्लॉक की लोकेशन के लिहाज से, ये एंट्रेंस से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे। लोकेशन में सेकंड पॉइंट पे आता है कि दोनों एक्सेस गेट के दरमियान में है, यानी एक्सेस वन गेट से अगर आप आते हैं तो तब भी आपको ईजी एक्सेस मिलती है, एक्सेस टू गेट से आते हैं तब भी आपको ईजी एक्सेस मिलती है। But in any case let से कमर्शियल प्लॉट आते हैं तो आपको डायरेक्ट एक्सेस वैसे ही ब्लॉक के दरमियान से मिल जाएगी, तो उसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। अब आते हैं जी सेकंड पॉइंट पे। सेकंड पॉइंट ये कि इस ब्लॉक में किस साइज़ की कटिंग है, किस साइज़ के प्लॉट अवेलेबल हैं। इस ब्लॉक में जो प्लॉट के साइजेस हैं वो हैं तीस बाय तिरपन, अगर हम मरलों में बात करें तो सात मरला, और कुछ plot corner plot with extra land है जो दस मरला के होंगे, बट नॉर्मली तमाम के तमाम प्लॉट मोस्टली जो है वो सात मरला के प्लॉट हैं। तीस बाय तिरपन सात मरला साइज़ है, और स्क्वायर यार्ड में बात करें तो एक सौ पचहत्तर गज़ का प्लॉट यहाँ पे अवेलेबल है। अब बात करते हैं जी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है डेवलपमेंट का, कि इस ब्लॉक में करंट स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट क्या है। मैं ट्राई करूँगा कि इस ब्लॉक की ना मैं दोबारा एक वीडियो बनाऊँ, कंपैरिजन वीडियो, जिसमें मैं इसकी एक साल पहले की फुटेज और आज की फुटेज मैं लेटेस्ट स्टेज पे वो शामिल करने की कोशिश करूँगा। दोनों को कंपैरिजन साइड वाइज देखें तो दोनों में बड़ा फ़र्क पड़ा है।
यानी कि Overseas Prime Block D में अगर आज की डेट में कोई इंडिविजुअल साइट विजिट करता है तो ज़ाहिर सी बात है डायरेक्ट व्यू मिलता है मेन चक्री रोड से भी और एंट्रेंस रोड टू से भी। यानी अगर आप एंट्रेंस रोड टू चूँकि ऊंचा है काफ़ी, तो आपको लेफ्ट साइड पे प्रॉपरली एक एक ब्लॉक डेवलपमेंट नज़र आती है और ये डेवलपमेंट जो है विद इन नो टाइम, यानी कि एक साल के अंदर अंदर हुई है। तो इस लिहाज से सोसाइटी के डेवलपर्स को काफ़ी बड़ा क्रेडिट जाता है इसका कि उन्होंने किस तरह से इस ब्लॉक को डेवलप किया, क्योंकि अभी तक तो सोसाइटी का फेस यही ब्लॉक है। जब तक इंटरचेंज नहीं बनता तो हर इंडिविजुअल के लिए इसी ब्लॉक में विजिट करना है, इसी ब्लॉक में आना है, इस ब्लॉक से गुजर बस रहा है उनका। तो डेफिनेटली इस लिहाज से सोसाइटी ने इस पर अपने फेस सेविंग के लिए या ओवरऑल डेवलपमेंट को ओवरसीज़ प्राइम की बहुत ज़्यादा रैपिड पेस पर रखा है। तो इसका क्रेडिट डेवलपर्स को मुकम्मल जाता है कि उन्होंने डेवलपमेंट को किसी तरह से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया और हर लिहाज से इसके डेवलपमेंट को प्रेफरेंस पर रखा। अब Overseas Prime Block के पोजीशन की बात करें तो by the end of twenty twenty two September इसमें पोजीशन मेरे ख्याल में ऑफर हो जाएगा। जब पोजीशन ऑफर होगा तो डेफिनेटली मैं उस पर एक रिवाइज वीडियो बना दूंगा कि आज की डेट में डेवलपमेंट क्या थी, तब की डेवलपमेंट क्या थी, तो इसकी दोबारा वीडियो बन जाएगी। Well viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ भी मालूमात चाहिए हो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा।